Hello aspirants, welcome to our channel StudyIQ Judiciary. And आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम Indian Penal Code का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोविजन डिस्कस करने वाले हैं, जो कि दिया है आपके सेक्शन 120A और 120B के अंदर। तो आज हम डिस्कस करेंगे criminal conspiracy के बारे में। 120A के थ्रू हम समझेंगे कि criminal conspiracy होता क्या है, इसे कैसे किया जाता है, किन किन चीजों से criminal conspiracy बनता है, और 120B में हम डिस्कस करेंगे कि criminal conspiracy के लिए अगर कोई लायबल माना जाता है तो उसकी क्या पनिशमेंट हो सकती है। तो सबसे पहले जो हमको देखना है which is कि criminal conspiracy आपके कौन से सेक्शन में दिया हुआ है, तो ये दिया हुआ है सेक्शन नंबर 120A IPC में। criminal conspiracy बोलता है कि जब दो या दो से ज्यादा लोग क्या करते हैं, अग्रीमेंट करते हैं। अब ये अग्रीमेंट आपका इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट वाला अग्रीमेंट नहीं है। अग्रीमेंट यानी कि अग्री करते हैं, आपस में डिस्कस करते हैं, प्लानिंग करते हैं और अग्री करते हैं कि भाई हमको ऐसा करना है, ठीक है। तो जब दो या दो से ज्यादा लोग अग्री करते हैं कि हमें कोई इलीगल एक्ट करना है या फिर एक ऐसा एक्ट करना है जो कि या तो खुद से इलीगल नहीं है बट उस एक्ट को करने के लिए इलीगल तरीकों का यूज किया जाता है, इलीगल मीन्स का यूज किया जाता है, तो हम बोलते हैं कि आपस में इन्होंने ये जो अग्रीमेंट किया था, ये जो डिस्कशन किया था किसी गलत चीज को करने का, उसे हम बोलते हैं कि यहाँ पे ये बनता है criminal conspiracy का ऑफेंस जो कि 120A में दिया हुआ है। अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि मान लो ए और बी दो लोग हैं और ये आपस में अग्री करते हैं, यानी कि आपस में एक अग्रीमेंट करते हैं, डिसाइड करते हैं कि हमको जाके एक पर्टिकुलर एक्स बैंक है, इसको हमें जाके लूटना है, इसमें रॉबरी करनी है। तो ए और बी के बीच का ये जो अग्रीमेंट है, ये जो इन्होंने प्लानिंग की है बैंक लूटने की, इसे एक ऑफेंस माना जाएगा, इसे criminal conspiracy हम मानेंगे और ये दोनों उसके लिए लायबल ठहराए जाएंगे। यहाँ पे भले ही उन्होंने अभी क्राइम कमिट नहीं किया है, ठीक है, अभी उन्होंने हो सकता है बैंक जाके ना लूटा हो, बट इन्होंने ये जो प्रिपरेशन चालू कर दी है, ये जो डिस्कशन, ये जो प्लानिंग चालू कर दिया है, वहीं पे ये एक ऑफेंस मान लिया जाएगा, criminal conspiracy का ऑफेंस आपने किया है, ऐसा यहाँ पे कंसिडर कर लिया जाएगा, ठीक है। अब 120A में आपको प्रोविजो भी दिया हुआ है जो कि ये चीज बोलता है कि provided that no agreement except an agreement to commit an offence shall amount to criminal conspiracy. यानी दो लोग जिस चीज का अग्रीमेंट कर रहे हैं, उनके बीच में किसी चीज को लेके जो डिस्कशन, जो प्लानिंग हो रहा है, वो किस चीज के लिए होना चाहिए, वो होना चाहिए किसी ऑफेंस के लिए, तभी वो आपका क्या माना जाएगा, criminal conspiracy माना जाएगा। लेकिन यहाँ पे आगे ये एक और चीज बोलते हैं कि unless some act Besides the agreement is done by one or more parties to such agreement in pursuance thereof. यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि मान लेते हैं आपने एक अग्रीमेंट किया, आपने आपस में डिसाइड किया किसी लीगल चीज को करने के लिए, ठीक है, यानी आपके बीच में जो अग्रीमेंट हुआ है, जो डिस्कशन हुआ है, वो किसी इलीगल चीज को करने के लिए नहीं हुआ है, आपका अग्रीमेंट एक लीगल चीज को करने के लिए हुआ है, लेकिन इस अग्रीमेंट को एग्जीक्यूट करने के लिए, इस लीगल एक्ट को करने के लिए आपने उसके परसुएंस में एक ऐसा एक्ट कर दिया जो कि इलीगल है, तो वो भी criminal conspiracy में मान लिया जाएगा। एग्जाम्पल, ए और बी जैसे डिसाइड करते हैं कि हमें कोई एक्ट करना है, अब वो एक्ट भले ही लीगल हो, बट उस लीगल एक्ट को करते करते अगर इन्होंने उस एक्ट के परसुएंस में, यानी उस एक्ट को करते करते अगर कोई इलीगल एक्ट कर दिया, तो वो भी criminal conspiracy के लिए यहाँ पे लायबल मान लिए जाएंगे। तो इससे यहाँ पे एक्सप्लेनेशन क्या बोलता है कि इस चीज से फर्क नहीं पड़ता कि आप लीगल एक्ट करने वाले थे या आप इलीगल एक्ट करने वाले, वाले थे, भले ही आप लीगल एक्ट भी कर रहे होंगे, आपका अग्रीमेंट एक लीगल एक्ट को करने के लिए ही होगा, बट आपकी उस अग्रीमेंट को, आपकी उस एक्ट को करते करते उसके परसुएंस में भी अगर आप कोई इलीगल चीज कर देते हैं तो वो भी criminal conspiracy में सेक्शन 120A में काउंट कर लिया जाएगा। ओके, आगे यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, criminal conspiracy का एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये बोलता है कि जितने लोग कॉन्स्पिरेसी कर रहे थे, जितने लोग वहां पे किसी ऑफेंस को या किसी एक्ट को करने की कॉन्स्पिरेसी कर रहे थे, उन सब के बीच में ऑब्जेक्टिव नॉलेज क्लियर होना चाहिए, तभी वो सब लोग criminal conspiracy के लिए लायबल माने जाएंगे। ठीक है, तो ये आपका एक लैंडमार्क केस में बोला गया था, which is state of Maharashtra versus Somnath Thapa के केस में, कि किसी व्यक्ति को criminal conspiracy के लिए आप तभी फ्रेम कर सकते हैं, तभी उसके ऊपर लायबिलिटी डाल सकते हैं अगर उसको भी उसके साथ वाले लोगों के साथ, कॉन्स्पिरेटर्स के साथ, उसको भी अगर मोटिव के बारे में पता था, उसको पता था कि ये सबके सब गलत काम करने जा रहे हैं। इस पॉइंट को हम दो एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। मान लेते हैं चार लोग हैं, ए, बी और सी, ये आपस में डिसाइड करते हैं कि हमको जाके एक बैंक लूटना है, और ये चारों मिलके पूरी प्लानिंग करते हैं कि किसे क्या काम करना है, ए क्या करेगा, बी क्या करेगा, सी वहां पे पहरेदारी देगा और डी इन लोगों को गाड़ी से लेके जाएगा और वापस लेके आएगा। अब यहाँ पे चारों के बीच में हम बोल सकते हैं, यहाँ पे चारों के बीच में आपका मीटिंग ऑफ माइंड्स था, यानी चारों पार्टीज को यहाँ पे नॉलेज था कि इनका ऑब्जेक्टिव क्या है और इनका मोटिव क्या है और ये यहाँ पे क्या करने जा रहे हैं, तो ये चारों के चारों criminal conspiracy के लिए लायबल माने जाएंगे।
इसके वर्सेस अगर हम दूसरा एग्जाम्पल लें, मान लेते हैं ए, बी और सी तीन लोगों ने मिलकर डिसाइड किया कि एक बैंक जाके लूटना है और डिसाइड किया कि किसका क्या काम रहेगा, किसको क्या करना है। इन्होंने एक चौथे बंदे को अपने साथ लिया जो कि डी है। डी को इन्होंने ये नहीं बताया था कि ये उस बैंक में रॉबरी करने जा रहे हैं, वहां पे लूटपाट मचाने जा रहे हैं, बस लेकिन डी को इन्होंने इतना बोला था कि आप हमें बैंक तक लेके जाना, हमें बैंक में कुछ काम है और बैंक से आप हमको वापस जो है वो यहाँ पे लेके आ जाना। तो जो डी है यहाँ पे उसको उसके साथ के जो ये को कॉन्स्पिरेटर्स हैं, यानी कि बाकी के जो लोग हैं, उनके ऑब्जेक्टिव, उनके मोटिव के बारे में नहीं पता था, उसे नहीं पता था कि ये लोग बैंक में क्या करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे अगर ये पकड़े जाते हैं तो criminal conspiracy के लिए सिर्फ ए, बी और सी ही लायबल होंगे, डी आपका लायबल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे उसे ऑब्जेक्टिव मोटिव नहीं पता था कि किस चीज को करने के लिए वहां पे जाया जा रहा है। आगे अगर हम बात करते हैं तो देखो, criminal conspiracy सिर्फ क्रिमिनल एक्ट्स के लिए ही नहीं लेकिन सिविल रॉन्ग के लिए भी की जा सकती है। Criminal conspiracy सिविल रॉन्ग को करने के लिए भी की जा सकती है। ये हमको कैसे पता चलता है? सेक्शन 120A में अभी हमने देखा, वहां पे लिखा है criminal conspiracy, यानी दो या दो से ज्यादा लोग अग्री करते हैं किसी इलीगल चीज को करने के लिए, किसी इलीगल एक्ट को करने के लिए, यानी यहाँ पे वर्ड दिया है इलीगल। अब अगर सेक्शन 43 आईपीसी का आप उठा के देखेंगे और वहां पे इलीगल वर्ड में क्या-क्या चीजें आती हैं वो देखेंगे, तो वहां पे हमें पता चलता है कि वहां पे हर वो चीज आती है जो लॉ के द्वारा प्रोहिबिटेड है, हर वो चीज आती है जिसके अगेंस्ट सिविल एक्शन भी लिया जा सकता है। तो इससे हमें पता चलता है कि 120A में सिर्फ क्रिमिनल चीजें नहीं आती हैं बस, बट सिविल रॉन्ग के लिए भी अगर criminal conspiracy की जाती है तो वो भी लायबल माना जाएगा। तो criminal conspiracy आपके सिविल रॉन्ग्स के लिए भी की जा सकती है। ओके, अगला चीज है कि criminal conspiracy एक कंटिन्यूइंग ऑफेंस है। कंटिन्यूइंग ऑफेंस क्यों है? क्योंकि यहाँ पे जो अग्रीमेंट हो रहा है, जो डिस्कशंस हो रहे हैं, जो प्लानिंग हो रहे हैं, वो काफी अलग-अलग स्टेजेस पे चलते रहते हैं। एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लेते हैं ए और बी दो लोग हैं, इन्होंने डिस्कस किया, इन्होंने सबसे पहले एक प्लान बनाया कि हमको जाके एक बैंक लूटना है, ठीक है। बाद में कुछ दिनों बाद उस डिस्कशन में सी भी जुड़ गया और कुछ दिनों बाद उसमें डी भी जुड़ गया, ठीक है। लेकिन बाद में इन चारों लोगों को पकड़ लिया जाता है और अब इनको criminal conspiracy के लिए लायबल ठहराया जाएगा। तो यहाँ पे जो दो पार्टीज थी सी और डी, ये ये नहीं बोल सकते कि हम criminal conspiracy के लिए लायबल नहीं होंगे या हमको कम पनिशमेंट मिलनी चाहिए क्योंकि हम स्टार्टिंग से प्लान का पार्ट नहीं थे, हम तो बाद में आके जुड़े थे। ये डिफेंस यहाँ पे अलाउ नहीं होगा। भले ही सी और डी बाद में इनको ज्वाइन किए हो, बाद में आपने उस ग्रुप को, आप उस criminal conspiracy का पार्ट बने हो, तो भी आप उतने ही हिस्सेदार, आप उतने ही जिम्मेदार होंगे, आपको उतनी ही पनिशमेंट मिलेगी जितने ए और बी को यहाँ पे मिलेगी, क्योंकि criminal conspiracy है, कॉन्स्पिरेसी काफी अलग अलग स्टेजेस तक अलग अलग चीजों में चलती है, तो कोई बाद में उस कॉन्स्पिरेसी का पार्ट बने या स्टार्टिंग में बने, लाइबल आप वैसे भी कहलाओगे ही। आगे है criminal conspiracy में एक और टॉपिक आता है which is mutual agency. देखो criminal conspiracy किस टॉपिक पे चलती है, किस प्रिंसिपल पे चलती है? जॉइंट और म्यूचुअल एजेंसी के प्रिंसिपल पे। एजेंसी में आपने अगर पढ़ा है, एजेंट यानी कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के एक्ट के लिए भी जिम्मेदार होता है, ठीक है। तो यहाँ पे criminal conspiracy में भी सेम चीज होती है कि हर कॉन्स्पिरेटर, हर वो व्यक्ति जो उस criminal conspiracy का पार्ट था, ठीक है, वो अपने एक्ट के लिए भी जिम्मेदार है और दूसरों के एक्ट के लिए भी जिम्मेदार है। हर वो एक्ट जो कि उनके कॉमन ऑब्जेक्ट को पूरा करने के लिए यानी उसके फर्दरेंस में किया गया था। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं यहाँ पे आपके चार लोग हैं, ए, बी और सी और डी। ये चारों डिसाइड करते हैं कि हमको जाके एक बैंक लूटना है। तो अग्रीमेंट सिर्फ बैंक लूटने का हुआ था, criminal conspiracy सिर्फ बैंक लूटने की की गई थी। लेकिन बाद में जब ये बैंक लूटने गए तो वहां पे बैंक लूटते लूटते ए ने वहां के सिक्योरिटी गार्ड का मर्डर कर दिया, कल्पेबल होमोसाइड यहाँ पे कर दिया। अब जो बी, सी और डी हैं वो ये नहीं बोल सकते कि हम तो सिर्फ बैंक लूटने के लिए ही लायबल माने जाएंगे, हमको कल्पेबल होमोसाइड की पनिशमेंट नहीं मिलनी चाहिए। लॉ यहाँ पे बोलता है कि आपने, आपके साथ के जितने लोग थे, आपके साथ के जितने कॉन्स्पिरेटर्स थे, आप उनके एक्ट्स के लिए भी जिम्मेदार हो। अगर आप सब वहां पे किसी ऑफेंस को, किसी चीज को करने के लिए गए थे और उस चीज को करते करते, ठीक है, आपके उस कॉमन ऑब्जेक्ट, जो आप चारों का कॉमन ऑब्जेक्ट था बैंक लूटना, उसको एग्जीक्यूट करते करते, उसको कंप्लीट करते करते, उसके फर्दरेंस में अगर आप कोई चीज करते हो, अपने कॉमन ऑब्जेक्ट को पूरा करने के लिए कोई चीज करते हो, उस एक्ट के लिए भी आप लायबल माने जाओगे, भले ही वो एक्ट आपने किया हो या आपके साथ के, आपके ग्रुप के बाकी लोगों ने किया हो। तो यहाँ पे जितने भी कॉन्स्पिरेटर्स रहते हैं वो अपने एक्ट के लिए भी लायबल होते हैं और उनके साथ के जो लोग हैं उनके एक्ट के लिए भी लायबल होते हैं, अगर वो एक्ट उन सबके कॉमन ऑब्जेक्ट को पूरा करने के लिए किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्वेश्चन आता है कि criminal conspiracy पनिशेबल क्यों होती है, तो इसका answer Devendra Pal Singh versus state NCT of Delhi में दिया गया था।
अगर हम एक इंडिविजुअल पर्सन के बारे में बात करते हैं, मान लेते हैं एक व्यक्ति है, ए ने डिसाइड किया कि इनको किसी का मर्डर करना है, इन्होंने पूरी प्लानिंग वगैरह भी की, ये जाके आपका नाइफ वगैरह खरीद के लेके आए, इन्होंने पूरा डिस्कशन भी किया कि हमको किस तरीके से हमको मुझे किस तरीके से मर्डर करना है, लेकिन अल्टीमेटली इन्होंने मर्डर किया नहीं, जाके उस नाइफ को कहीं पे फेंक दिया और इन्होंने अपने मर्डर के प्लान को एग्जीक्यूट यहाँ पे नहीं किया। यहाँ पे जो हम चार स्टेजेस ऑफ क्राइम पढ़ते हैं उससे हमको ये पता चलता है कि ए जो है इस चीज के लिए लायबल नहीं होगा, A will not be held liable क्योंकि इन्होंने मर्डर किया नहीं, ये सिर्फ प्लानिंग करके, ये सिर्फ सोच वगैरह के इन्होंने आगे उसको एग्जीक्यूट नहीं किया, इन्होंने मर्डर कमिट नहीं किया। लेकिन वहीं पे अगर ए के साथ एक और व्यक्ति होता, यानी कि बी, यानी कि दो या दो से ज्यादा लोग होते, यही दो लोग अगर किसी मर्डर को करने का प्लान करते हैं, भले ही उसे एग्जीक्यूट नहीं करते हैं, फिर भी यहाँ पे एक criminal conspiracy के लिए लायबल ठहरा दिए जाएंगे। ऐसा क्यों होता है? तो इसका answer Devendra Pal Singh versus state NCT of Delhi में दिया गया था, जहां पे कोर्ट ने समझाया कि एक अकेला व्यक्ति जब किसी ऑफेंस को करने के लिए प्लानिंग करता है, मन बनाता है, तो मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि वो शायद उस क्राइम को ना करे, उस क्राइम को करने से पीछे हट जाए, क्योंकि उतना इंकरेजमेंट, उतनी हिम्मत नहीं होती। बट वहीं पे अगर एक आदमी ना होके एक से ज्यादा आदमी हो जाते हैं, यानी कि दो या दो से ज्यादा लोग हो जाते हैं, तो क्राइम करने की और हिम्मत बढ़ जाती है, क्राइम करने का इंकरेजमेंट मिलता है। तो वहां पे इसलिए भले ही इन लोगों का सिर्फ मेंस रिया था, ठीक है, बाकी इन लोगों का यहाँ पे किसी भी तरीके का एक्टस रिया नहीं था, किसी भी तरीके से अभी कोई एक्शन नहीं किया गया था, फिर भी इसलिए criminal conspiracy के लिए ये लोग लायबल ठहराए जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा चांसेस होते हैं कि ये एक्चुअल में क्राइम को जाके एग्जीक्यूट करेंगे, क्योंकि जब दो लोग होते हैं तो वहां पे क्राइम करने की हिम्मत, इंकरेजमेंट और ज्यादा हो जाता है, बढ़ जाता है, और इसलिए criminal conspiracy को पनिश किया जाता है। अब criminal conspiracy की अगर पनिशमेंट की बात करें तो वो आपको सेक्शन 120 बी के अंदर दिया हुआ है, और ये पनिशमेंट आपको दो पार्ट्स में बताई हुई है। पहला पार्ट ये बोलता है कि अगर आपने criminal conspiracy की है एक ऐसे ऑफेंस को करने के लिए जिसकी पनिशमेंट, यानी उस ऑफेंस की जो पनिशमेंट है वो या तो डेथ पेनल्टी है, या फिर लाइफ इंप्रिजनमेंट है, या फिर इंप्रिजनमेंट दो साल से ज्यादा का है। ऐसे किसी ऑफेंस को करने के लिए अगर आप criminal conspiracy करते हैं तो आपको उसी तरीके से पनिशमेंट दिया जाएगा, आपको उसी तरीके से पनिश किया जाएगा एज इफ मान लो आपने उस ऑफेंस को करने के लिए अबेटमेंट किया है। ठीक है, तो यहाँ पे पहले पार्ट से हमको क्या पता चला कि ऐसे ऑफेंस को करने के लिए, ऐसे एक्ट को करने के लिए अगर आपने कॉन्स्पिरेसी की है जिसकी पनिशमेंट आईपीसी के अंदर या तो डेथ पेनल्टी दिया है या फिर लाइफ इंप्रिजनमेंट दिया है या फिर दो साल से ज्यादा का इंप्रिजनमेंट अगर बताया हुआ है, तो ऐसे ऑफेंस को करने, कॉन्स्पिरेसी करने के लिए आपको सजा इस तरीके से दी जाएगी, मान लो आपने उस ऑफेंस का अबेटमेंट किया है। तो जैसे कि ए और बी एक ऐसे ऑफेंस को करने के लिए कॉन्स्पिरेसी करते हैं जिसकी पनिशमेंट आईपीसी के अंदर दो साल से ज्यादा की दी हुई है, तो यहाँ पे जब हम ए और बी को पनिश करेंगे इस criminal conspiracy के लिए, उनको इस तरीके से पनिश किया जाएगा एज इफ उनने इस एक्ट को करने के लिए, इस ऑफेंस को करने के लिए अबेटमेंट किया है। दूसरा पार्ट बोलता है कि अगर आपने किसी ऐसे एक्ट को, किसी ऐसे ऑफेंस को करने की criminal conspiracy की है जो ऊपर के प्रोविजन में नहीं दिया है, यानी कि इसको हम इंटरप्रेट कर सकते हैं कि जिसकी पनिशमेंट दो साल से कम की दी है, ऐसे ऑफेंस को करने की criminal conspiracy आपने की है जिसकी पनिशमेंट आईपीसी में दो साल से कम की है, तो वहां पे जो आपको पनिशमेंट दिया जाएगा वो मिलेगा मैक्सिमम छह महीने का, या फिर फाइन और या फिर दोनों। तो ए और बी अगर ऐसे ऑफेंस को करने की कॉन्स्पिरेसी करते हैं जिसकी पनिशमेंट आईपीसी के अंदर दो साल से कम की दी हुई है, तो ए और बी को मैक्सिमम सजा जो मिल सकती है वो होगी छह महीने का इंप्रिजनमेंट या फिर फाइन या फिर दोनों चीजें। So guys, that brings us to the end of our session. Thank you so much for watching the video again. Do like the press button and do comment in the comment section अगर आपके कुछ डाउट्स हैं criminal conspiracy से related. We would love to help you with all your doubts and all your queries. और अगर आप एक judiciary aspirant हैं and you're looking for some judiciary classes, तो you can also enroll for the judiciary courses, जहाँ पे आपको सारे major, minor, local laws, legal translation, judgment writing यानी prelims और mains की पूरी तैयारी करवाई जाती है। You get separate classes for current affairs and GK as well. And साथ ही साथ आपको यहाँ पे हर स्टेट के लिए इंडिविजुअल मॉक Test Series भी प्रोवाइड करवाई जाती है। So thank you so much again for watching this video. Take care, all the best.